Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai educational. Rai educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, CTET 2019 की प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी में ये अगला वीडियो है और ये बाल विकास के महत्वपूर्ण प्रश्नों की वीडियो का पार्ट वन है। पिछली परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों का पूरा इसमें समागम है, पूरा इसमें इंक्लूडेड है और ऐसे आपको कई पार्ट्स मिलेंगे और ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट्स का इंक्लूजन है इस वीडियो में। आपको बाल विकास के चैप्टर्स के अलॉन्ग वो तो पार्ट सीरीज आपकी चली रही है, एक एक पार्ट आपको मिलता रहेगा। पर्यावरण का आपको एक पार्ट मिलेगा और इसमें तीसरा सीरीज हमने स्टार्ट कर दिया बाल विकास के महत्वपूर्ण जो आपके फैक्ट्स हैं आपके सीटेट एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और आने वाले समय में एग्ज़ाम्स में जुलाई में या आने वाले एग्ज़ाम्स में आगे टीचिंग एग्ज़ाम में आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये पार्ट वन बनाया गया है। आपको अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट करें और ऐसी ही आपको और सीरीज़ चाहिए तो ज़रूर हमको कमेंट करके बताएं। आपको इससे भी बेटर बेटर क्वेश्चन का इंक्लूजन और आ, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर्स में पूछे गए उनको भी हम लोग समाहित करके और भी नेक्स्ट सीरीज़ आपको प्रेषित करेंगे। तो वीडियो आपको देखना है लास्ट तक और अच्छा करे तो लाइक करिएगा और मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का वीडियो बनाए उस जिस उद्देश्य से लाभ होने के लिए सबका लाभ हो सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये फैक्चुअल पूरी चीज़ें हैं, संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, इनको हम लोग देखेंगे। अगर आपने मेरे प्रीवियस ईयर के जो मैंने पिछले साल की CTET के लिए जो स्ट्रेटेजी डील आउट की थी, अगर उसमें आपने देखा होगा वीडियोस तो उसमें आपको पता होगा कि कई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के में भी मैंने सीरीज़ चलाई थी। तो उन्हीं में से इंपॉर्टेंट ये फैक्ट्स मैंने पूरे छांटे हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से। तो संबंधित महत्वपूर्ण थर्ड तथ्य में पहला है कि किल पैट्रिक जो आपके मनोवैज्ञानिक थे ने बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल कहा है। ये आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस मनोवैज्ञानिक ने प्रति बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल कहा है। अब यहाँ पे एक फैक्ट आपको बता दूँ कि प्रतिद्वंदात्मक का मतलब क्या होता है, ये आपको शायद ना पता हो या बहुत लोगों को पता होता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन प्रतिद्वंदात्मक मतलब होता है कि अपने से बराबर वालों से द्वेष, अपने से बराबर वालों से एक कह सकते हैं स्ट्रगल, ये होता है प्रतिद्वंदात्मक। प्रति मतलब प्रत्येक, द्वंद्व मतलब होता है कि आपस में लड़ाई, युद्ध या द्वेष, ये सब चीज़ें हैं। तो प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल किसने कहा है? किलपैट्रिक साहब ने। नेक्स्ट है, भ्रूण के शरीर का विकास कम व उसके सिर का विकास अधिक होता है। तो जो बच्चा शिशु जो आपके भ्रूण अवस्था में होता है, जब माता के कोख में, पेट में, तो भ्रूण के शरीर का जो विकास होता है वो कम होता है किसकी अपेक्षा? उसके सर सर का विकास ज़्यादा होता है और शरीर का कम होता है। फिर बाद में जब जन्म ले लेता है बच्चा तो फिर उसके बाद शरीर का ग्रोथ ज़्यादा होता है। गर्भावस्था की अवधि नौ महीने या 280 दिन होती है, आपको पता होना चाहिए, डेज में भी पता होना चाहिए, टोटल तो आपको पता ही होता है। नेक्स्ट है, गर्भकाल में माता द्वारा लिया जाने वाला भोजन भ्रूण के विकास पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। इसी वजह से हम लोग देखते होंगे घर परिवार में, आस पड़ोस में कि जब आ, हमारी बहनें या माताजी लोग या जो भी हैं वो अगर प्रेग्नेंट होती हैं या उनके शरीर में भ्रूण का शुरू हो जाता है विकास, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है इनका। अगला फैक्ट है, गर्भकाल के दौरान जो प्रभाव पड़ता है वह आजीवन रहता है, ये आप सभी को पता है। इसी वजह से अच्छी अच्छी बातें, धार्मिक कथाएँ और हर चीज़ें मतलब सकारात्मक रहने की सलाह दी जाती है डॉक्टर के द्वारा भी। अस्थियों व दांतों के विकास में कैल्शियम व फास्फोरस सहायक होता है, ये आप सभी को पता है। बोन की स्ट्रांगनेस और दांतों की टिथ की स्ट्रांगनेस जो होती है उसमें कैल्शियम और फास्फोरस सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। किशोर लड़कियों व स्त्रियों के भोजन में लौह तत्वों की अधिकता होनी चाहिए। ये उनको ज़्यादा एनर देने के लिए उनको जब भी हम लोग देखते हैं कि प्रेगनेंसी होने के बाद, बच्चा होने के बाद जो हमारे घर में माताओं के लिए या बहनों के लिए जो बनाया जाता है लड्डू, जिस हिसाब से हम लोग बोलते हैं उसको, तो वो उन्हीं के लिए स्ट्रांगनेस के लिए होता है। आयरन की सबसे ज़्यादा भरपूर मात्रा दी जाती है, टैबलेट्स दिए जाते हैं आयरन की, इसीलिए उनको की कमजोरी ना हो, वीकनेस से दूर करने के लिए। तो किशोर लड़कियों व स्त्रियों के भोजन में लौह तत्वों की अधिकता होनी चाहिए। नेक्स्ट है, नेक्स्ट फैक्ट है आयु। आयु, लिंग व कार्य के अनुसार भोजन में पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। यानी आपका आयु कितना है, आपका लिंग, लिंग यानी कि आप पुरुष हैं, स्त्री हैं, और आपका कार्य कितना आप कार्य करते हैं, उस हिसाब से आपका भोजन में जो पोषक तत्वों की मात्रा होती है उस हिसाब से, जैसे डॉक्टर बोलते हैं इतनी कैलोरी आपको भोजन लेना है, और कोई ज़्यादा जैसे मजदूर वर्ग है, ज़्यादा मेहनत वाला काम, तो उनके लिए ज़्यादा कैलोरी वाला, क्योंकि वो कैलोरी बर्न कर रहे हैं अपने काम में, तो उनको ज़्यादा ऊर्जा वाला चाहिए, तो कैलोरी ज़्यादा उनको खाना है। तो उस हिसाब से आपकी आयु पे निर्भर करता है, आप औरत हैं आप पुरुष हैं उस पर निर्भर करता है, और आपके काम करने पे निर्भर करता है आपका भोजन। नेक्स्ट है, बढ़ते बालक बालिकाओं के विकास के लिए भोजन में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन क्या कार्य करता है, मैंने पिछली वीडियोस में बताया था कि प्रोटीन शरीर में वृद्धि का कारक होता है। प्रोटीन से ही शरीर में वृद्धि, जैसे हेल्दी जिसको बोलते हैं कि लड़के जैसे कोई पतला दुबला है तो अगर ज़्यादा प्रोटीन का इंटेक करता है, ऐसे खाद्य पदार्थ का सेवन करता है जिसमें प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, तो वो ज़्यादा हेल्दी हो सकता है। नेक्स्ट है, शैशवावस्था के प्रथम तीन वर्षों में शिशु की शारीरिक विकास की गति तीव्र होती है। यानी प्रत्येक जो शिशु होता है उसके प्रथम तीन वर्ष, तीन वर्ष तक, जीरो पैदा होने के तीन वर्ष तक जो शरीर का ग्रोथ होता है बहुत तेज़ होता है। फिर उसके बाद धीरे होने लगता है, फिर एक समय आता है जब फिर और तेज़ गति पकड़ता है।
क्रो व क्रो ने बीसवीं, ये इंपॉर्टेंट है आपका फैक्ट्स, जो क्रो व क्रो मनोवैज्ञानिक है, इन्होंने बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा। ये भी कई बार पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये आप लोग नोट करते रहिएगा या स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा इसका। नवजात शिशु का जन्म के समय भार पाँच से आठ पाउंड व लंबाई बीस इंच होती है, आप सभी को पता होगा, मैंने टेबल में कल वीडियो में बताया था कि किस उम्र में कितनी होती जाती, किस महीने में कितनी होती जाती उसकी लंबाई और उसका वजन। नवजात शिशु में 270 हड्डियाँ होती हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कई वनडे एग्जाम्स में भी पूछा गया है कि वयस्क मनुष्य में तो 206 हड्डियाँ होती हैं, लेकिन एक नवजात शिशु होता है उसमें कितनी हड्डियाँ होती हैं ये आपको पता है। तो ये 270 हड्डियाँ होती हैं, 270 से 300 तक होती हैं, तो अगर ऑप्शन में 300 भी आता है तो उस हिसाब से आप 300 पे भी टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट है, दूध के दांतों की संख्या 20 होती है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी संदर्भ में मैं इसी में तथ्य ऐड करता हूँ, इसको नोट डाउन जरूर करिएगा अपने कॉपी में, अपने नोट्स में, कि जो दूध के दांत होते हैं वो जब शिशु छः महीने का हो जाता है तो छठवें महीने से शुरू हो जाते हैं दांत आना, और गिरते कब है ये दूध के दांत पूरे, तो छठवें साल से ये दूध के दांत गिरना शुरू कर देते हैं। तो ये आपको छः छः नंबर है, इस वजह से ट्रिक है, याद रहेगा आपको हमेशा, ठीक है। पुनः दोहरा दूँ, दूधों, दूध के दांत जो होते हैं उनकी संख्या बीस होती है कुल, और ये छः माह से छः महीने का जब शिशु हो जाता है, बालक नहीं शिशु कहेंगे, तो छः महीने का जो शिशु हो जाता है तब से इसके दांत शुरू हो जाते हैं आना। फिर जब छः साल का हो जाता है तो फिर जब बालक, तो इसका दांत गिरने लगता है, टूटने लगता है, फिर उसके जगह परमानेंट टीथ आने लगते हैं। आगे बात करेंगे नेक्स्ट फैक्ट की, बाल्यावस्था शैक्षिक दृष्टि से बालक के निर्माण की अवस्था होती है। जब बालक की अवस्था, बाल्यावस्था जो है वो शैक्षिक दृष्टि से बालक के मतलब बाल्यावस्था में जो सीखने की तीव्रता होती है, जो गति होती है, वो पूरी उम्र में बालक उससे तीव्र गति से नहीं सीख सकता। इसी वजह से बालक को हम लोग के घरों में, आस पड़ोस में हम देखते होंगे कि सबसे ज़्यादा मनोविज्ञान, जो शिक्षा मनोविज्ञान है, बाल मनोविज्ञान का अध्ययन इसीलिए किया जाता है कि बालक को, बालक की अवस्था में जितना कुछ हम सिखा सकते हैं सिखा दें, जीवन पर्यंत उसी का अनुसरण करके बालक आगे बढ़ता रहता है। तो सबसे तेज़ बालक जो होता है वो अपने बाल्यावस्था में शिक्षा प्राप्त करता है, सबसे तेज़ गति से सीखता है। नेक्स्ट है, शैशवावस्था में प्रथम तीन वर्षों में शिशु की शारीरिक विकास की गति अति तीव्र होती है। तो ये हमने देख लिया कि शैशवावस्था में जो प्रथम तीन वर्ष होता है, यानी जन्म से लेकर तीन वर्ष तक उसके शारीरिक जो ग्रोथ होती है सबसे तेज होती है जीवन पर्यंत की कंपेरिजन में। एक पॉइंट कितने बराबर होता है ये आप लोगों को सोचना था हम यूनिट मेजरिंग का, तो मैंने सोचा कि इसमें ये इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए ऐड हो जाएगा। इसमें एक पौंड में साढ़े चार सौ ग्राम होता है और सोलह औंस में एक पौंड होता है। तो ये मेजरिंग यूनिट है, इंटरनेशनल यूनिट आप कह सकते हैं। तो ये आपको अब I hope कि क्लियर हो गया होगा, नोट जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे आने में जब कहीं भी यूज़ हो ये चीज़ तो आपको दिमाग में तुरंत टैकल कर जाए, आप तुरंत बता पाएँ उसको। तो जन्म के समय बालक बालिका से लगभग तेरह सेंटीमीटर अधिक लंबे होते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। बालक का ग्रोथ तेज होता है बालिका की अपेक्षा।
ठीक है, ये जनरल है, एक्सेप्शन हर जगह होते हैं, कहीं बालिका ग्रोथ ज़्यादा हो सकता है, ये ज़रूरी है, लेकिन जनरल अगर ओवरऑल बात की जाए तो बालक का ग्रोथ तेज़ होता है बालिका की अपेक्षा। नेक्स्ट है, एक वर्ष में शिशु की लंबाई लगभग अड़सठ दशमलव पाँच आठ सेंटीमीटर तक अथवा इकहत्तर दशमलव जीरो दो सेंटीमीटर तक हो जाती है। तो इतना बालक एक वर्ष में इतना ग्रोथ कर लेता है। दो वर्ष में अठहत्तर सेंटीमीटर तक, साढ़े अठहत्तर या अठहत्तर दशमलव पाँच सेंटीमीटर तक उसकी लंबाई बढ़ जाती है। फिर उसके बाद दो वर्ष तक तो हमने देखा अठहत्तर दशमलव पाँच सेंटीमीटर उसकी लंबाई बढ़ जाती है। फिर छः वर्ष की आयु में उसकी लंबाई लगभग एक सौ एक यानी हंड्रेड सेंचुरी पार कर लेता है बच्चा छः वर्ष तक। शिशु की जो मांसपेशियाँ होती हैं उनका भार शरीर के कुल भार से का तेईस प्रतिशत होता है। ये आपको पता होना चाहिए फैक्ट्स कि जो टोटल मसल्स होते हैं बॉडी में उसका जो टोटल वेट होता है पूरे बॉडी वेट का तेईस परसेंट होता है। अब आप निकाल सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई बालक है सत्तर, कोई वयस्क, सॉरी शिशु की बात की जा रही है, तो अगर शिशु का हम देखें, कोई शिशु है आपका, मान लीजिए आपका है पाँच किलो का, ठीक है, तो उसका तेईस प्रतिशत निकाल लेंगे कैसे, तेईस बटा हंड्रेड, बस बीस, तो लगभग आ रहा है आपका कितना, एक के जी में आपका आ रहा है लगभग एक एक किलो समथिंग कुछ आएगा आपका, ठीक है। तो ये रहा। अब नेक्स्ट है, एक वर्ष की अवस्था तक बच्चे के दांतों की संख्या आठ होती है। एक वर्ष की अवस्था में बच्चे के दांत कौन से दांत होते हैं ये आपको बताना है कमेंट करके, यहाँ पे मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन एक हिंट दे दूं कि छः माह से दूध के दांत आने लगते हैं और छः वर्ष में दूध के दांत जाने लगते हैं, तो ये आपको पता चल गया होगा। छः वर्ष की अवस्था में मस्तिष्क का जो भार होता है, ये कई बार पूछा जाता है कि वयस्क मस्तिष्क या जो बालक हो जाता है, जो मैक्स मस्तिष्क का पूरा इनिशियल जो ग्रोथ होता है वो उतना हमेशा जीवन पर्यंत रहता है। तो छः वर्ष की आयु में बारह सौ अस्सी ग्राम या कह सकते हैं तेरह सौ ग्राम तक टोटल जो वेट होता है मस्तिष्क का वो साढ़े तेरह सौ ग्राम ही होता है और लगभग बारह सौ अस्सी ग्राम छः वर्ष तक पूरी वृद्धि हो जाती है मस्तिष्क की। आगे देखते हैं अपने महत्वपूर्ण तथ्यों में, सामाजिक गुणों के विकास की प्रथम पाठशाला परिवार होती है। ये आपके सीडीपी में मैक्सिमम बार पूछा जाता है कि प्रथम बालक की प्रथम पाठशाला क्या होती है, तो उसका परिवार होता है, ठीक है। और परिवार में भी बोला जाए कि परिवार, फिर यहाँ पे माता दिया रहेगा, फिर ये स्कूल और फिर आपका मान लीजिए समाज दे देगा। तो परिवार से भी पहले उसकी उसकी पाठशाला कौन होती है, उसकी माता होती है। माता सबसे पहले उसको स्ट्रेंथ देती है, पढ़ाती है, फिर उसके बाद आगे माता ही गुरु होती है शुरुआत के दिनों में।
नेक्स्ट है, शिशु जन्म के समय न तो सामाजिक होता है न असामाजिक होता है। ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। समाजीकरण की न उसके अंदर प्रक्रिया होती है न असामाजिकरण की प्रक्रिया होती है, तो दोनों बराबर होते हैं उसमें। नेक्स्ट है, समूह में रहने से बालक में आत्मनियंत्रण, साहस, सहनशीलता, न्याय, सहयोग आदि सामाजिक गुणों का विकास होता है। तो इसीलिए अधिकतर देखते हैं कि ग्रुप डिस्कशन या ग्रुप में सारे कार्य कराए जाते हैं। क्यों? क्योंकि समूह में ही इंसान का जो खुद पे डिपेंडेंसी होती है, खुद का स्ट्रेंथ, खुद में विवेक, सहनशीलता, सहिष्णुता, ये सारी चीज़ें, सहयोग, एक दूसरे के साथ सहयोग, सामंजस्य बैठाना, ये सारी चीज़ें समूह में ही बालक सीखता है। नेक्स्ट है, बालक के मानसिक विकास पर सर्वाधिक प्रभाव वंशानुक्रम का पड़ता है। ये हम हम लोगों ने जाना है कि अलग अलग विकास का कल हमने विकास और वृद्धि पढ़ा, उसमें देखा कि दो चीज़ें सबसे ज़्यादा प्रभावित करती हैं विकास और वृद्धि को, क्या? वंशानुक्रम और वातावरण। लेकिन जो आपका मानसिक विकास आता है, विकास का एक पहलू है, उसमें वंशानुक्रम सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है मानसिक विकास को। ठीक है, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आप ज़रूर अपने जो आप नोट्स तैयार कर रहे होंगे उसमें ज़रूर मेंशन करेंगे। नेक्स्ट है, मानसिक विकास बालक को वातावरण के साथ समायोजन की प्रवृत्ति प्रदान करता है। तो मानसिक जो विकास है तो सीधी सी बात है, वातावरण के साथ कैसे सामंजस्य बैठाना है हमको। जैसे बालक अपने घर पे कैसा है, फिर स्कूल में जाके व्यवहार परिवर्तित करता है। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि वहाँ पे सामंजस्य हमको बैठा के रखना है, हमारे स्कूल में हमारे दोस्त हैं, हमारे टीचर हैं, तो उस हिसाब से अलग सामंजस्य, फिर परिवार में आओ तो अलग सामंजस्य। तो ये आपका मानसिक विकास ही अभिप्रेरित करता है सामंजस्य बैठाने के लिए। नेक्स्ट है, अरस्तु के अनुसार स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का विकास होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट ये लाइन है, कई बार टेट में पूछी गई है, सी टेट में पूछी गई है, कई आपके स्टेट आपके टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट में पूछी गई है। तो ये पूछा जाता है कि स्वस्थ शरीर में, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का विकास होता है, किसका कथन रहता है? तो ये अरस्तु साहब का कथन, ये आपको पता होना चाहिए, नोट जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट है गुड एंड हॉक, ये आपके मनोवैज्ञानिक हैं, इनके अनुसार व्यक्ति का जितना भी मानसिक विकास होता है उसका आधार तीन वर्ष की अवस्था में रखा जाता है। यानी मानसिक जो विकास होना रहता है वो तीन वर्ष में मैक्सिमम ग्रोथ हो जाता है आपके मस्तिष्क का, बालक के मानसिक अवस्था का। तो ये गुड एंड हंग का ये कथन है। नेक्स्ट फैक्ट है आपके ऐसी में कि एक वर्ष का जो शिशु होता है अस्पष्ट ध्वनियाँ एवं तुतलाते हुए चार पांच निरर्थक शब्द बोल सकता है। एक वर्ष का जो बालक होता है, जो शिशु होता है, आप कह सकते हैं ज़्यादा स्पष्ट से, तो वो अस्पष्ट ध्वनि, अभी तो स्पष्ट बोल नहीं पाएगा, तो अस्पष्ट ध्वनियाँ क्यों? क्योंकि वो तुतलाता है, उस समय स्पष्ट नहीं बोल पाता है, तब भी चार पांच निरर्थक शब्द तब बोल सकता है। इसके बाद जब बालक आपका तीन वर्ष का हो जाता है तो वो चार पांच शब्दों का सरल वाक्य बोल सकता है तीन वर्ष में।
फिर उसके बाद है शिशु की जो शिक्षा का उचित समय है वो तीन वर्ष की आयु निर्धारित हो जाती है। इसी वजह से अब तो काफ़ी पहले ही ढाई साल से तीन साल या तीन से साढ़े तीन साल तक ये बच्चों का एडमिशन हो जाता है। प्री नर्सरी में, नर्सरी में, प्लेवे में, हर जगह बच्चों का एडमिशन की करा दिया जाता है, क्योंकि इससे अच्छा ग्रोथ समय कोई नहीं मिलता है सीखने के लिए। और ये मैंने तो टेबल आप लोगों को पिछली वीडियोस में कई बार दिए हैं, लेकिन फिर से इसमें पुनः चर्चा, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, कई बार हम लोग बार बार देखते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे तो याद खुद ब खुद हो जाएगा। तो गर्भावस्था की अवधि गर्भाधान से नौ माह दस दिन की होती है और शैशवावस्था की जन्म से दो वर्ष या छः वर्ष, पूर्व बाल्यावस्था की दो वर्ष से छः वर्ष, बाल्यावस्था की छः वर्ष से बारह वर्ष, किशोरावस्था की बारह वर्ष से अट्ठारह वर्ष, प्रौढ़ावस्था की अट्ठारह से साठ वर्ष और वृद्धावस्था से साठ से जब तक मृत्यु पर्यंत तक। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स का समागम था। I hope कि आपको इतने ढेर सारे फैक्ट्स एक वीडियो में मिले हैं। तो ऐसे ही इम्पॉर्टेंट और मोस्ट आपके एग्ज़ाम बेस्ड फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और कमेंट ज़रूर करिएगा मित्रों। आपके कमेंट से ही हमको मोटिवेट करेंगे अगली वीडियोस के लिए। तो ज़रूर अगर आपको ऐसी ही स्पेशल वीडियोस चाहिए चैनल पे तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा। वीडियो मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करिएगा ताकि मेहनत हमारी लगती है आप लोगों के लिए पढ़ाने के लिए। तो मैक्सिमम लोग अगर इसका सदुपयोग करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगेगा इसमें। तो बने रहिए हमारे साथ। Stay blessed and stay motivated. God bless you all. Thank you so much.